नमस्कार, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक और केस, एक और कहानी, एक और किस्सा जो आपको चेंज करने के लिए बहुत हद तक सोचने पर मजबूर करेगा। मतलब आपके अंदर इस एहसास को डालेगा कि अगर एक व्यक्ति कुछ भी सोच ले तो वो कुछ भी कर सकता है, चाहे उसके जीवन में कितनी भी विपरीत परिस्थिति क्यों ना हो, लेकिन अगर वो चाहे तो कोई ना कोई साथी उसके साथ में ज़रूर आएगा जो उसकी मदद करेगा और उसको उस प्रॉब्लम से, उस समस्या से दूर ज़रूर ज़रूर और ज़रूर लेकर जाएगा। मेरे शुरुआती दिनों की कहानी है, जिस कहानी ने, जिस किस्से ने, जिस केस ने मुझे पूर्ण रूप से बदल दिया। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि धीरे-धीरे इंसान मैच्योर होता है, आगे बढ़ता है, तो अलग-अलग कहानियां, अलग-अलग दर्द ये आपको सोचने पर मजबूर करते हैं कि आज आप जहां हो उसमें हर वो व्यक्ति का काम रहा है, हर उस व्यक्ति का योगदान रहा है जिसने अपने रिजल्ट्स के मिलने की खुशी आपसे बांटी और आपको एक नया इंसान, आपके अंदर ये आत्मबल भर दिया कि आप इन विद्याओं से कुछ भी कर सकते हो। ऐसे ही इस सफर में, इस डेस्टिनेशन में एक स्टेप, इस छत तक पहुँचने की दूरी में एक स्टेप, एक सीढ़ी, एक पाया इन व्यक्ति का भी बना। बहुत शुरुआती दिनों की बात है जब मैं vastu किया करता था, शुरुआत कर रहा था। कुछ नाम हुआ, किसी की पहचान से एक फोन आया, भैया मुझे vastu करवाना है, बहुत परेशान हूं। अक्सर आप सभी लोग भी ये बातें लिखते हो कि आप लोग परेशान हो, फिर ये भी कहते हो कि आप सिर्फ पैसे वालों के लिए काम करते हो, फिर ये भी कहते हो कि आप सिर्फ पैसे के लिए काम करते हो। लेकिन ऐसा नहीं होता। मैं सिर्फ उनके लिए काम करता हूं जो लोगों के अंदर जज्बा है, जो लोग मुझे चेक नहीं कर रहे बल्कि अपने आप को या अपने जीवन को चेक कर रहे हैं। क्योंकि किसी दूसरे को चेक करना या किसी दूसरे पर लांछन लगाना या किसी दूसरे की खुशी में ये कहना कि बहुत कुछ हो गया, इससे आपके सफर में कुछ नहीं मिलता। तो एक ऐसे ही व्यक्ति जो कर्मस्थ, बहुत मेहनती व्यक्ति मुझसे जुड़े और उनका एक ही कंसर्न था कि मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। मेरी कोई आकांक्षा नहीं है, कोई महत्वाकांक्षा नहीं है जीवन में, बस एक प्रॉब्लम है। मैंने पूछा भैया क्या हुआ? कहते जी पहली बात तो ये कि मेरी तनख्वाह मात्र आठ हज़ार रुपये महीना है। मैं तो यहीं पर पिघल गया कि क्या ये व्यक्ति मेरे से कंसल्टेशन ले भी पाएंगे, क्योंकि पैसे वाला कंसल्टेशन लेता है ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन दिल वाला कंसल्टेशन ले सकता है, जिसके पास दिल होता है, जिसके पास विश्वास होता है मुझ पर, हमारी सनातनी विद्याओं पर। तो इस व्यक्ति ने कॉल किया, कहा कि भैया मेरी जो सैलरी है वो आठ हज़ार रुपये महीना है, लेकिन ये कोई खास बड़ा मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है कि मैं और मेरे वाइफ मिलकर इस घर को चलाते हैं। बीस पच्चीस तीस हज़ार रुपये जो भी बनता है कुल मिलाकर, उससे हमारा घर बहुत अच्छा चला करता है। लेकिन मेरी वाइफ मुझसे रूठ गई है, छोड़कर चली गई है और मैं बहुत दुखी हूँ, क्योंकि किसी की कोई गलती नहीं है, ना मेरी वाइफ की और ना ही मेरी। मेरा जो बच्चा है वो वाइफ के साथ चला गया है और मैं ये नहीं चाहता कि हम लोग अलग हों, इसलिए नहीं क्योंकि मेरा घर परिवार चलता है, इसलिए क्योंकि हम सब के बीच में एक प्रेम है। पर ऐसा क्यों हुआ?
मैंने उनसे ये बात पूछी तो उन्होंने इस बात का जवाब दिया कि ना कुछ दिन पहले हमारी लड़ाई हुई, लड़ाइयाँ बढ़ गई थी, फाइनेंशियल क्रंचेस चल ही रहे थे, हर किसी की महत्वाकांक्षा होती है, उनके ऊपर प्रेशर था, उनके पास बच्चा भी है और उसकी माँ घर में आई हुई थी और हमारा झगड़ा हुआ, वो झगड़ा उसकी माँ को पसंद नहीं आया, वो उनके साथ में चल दी। मुझे ये बात बहुत दुख पहुंचा रही है, तीन दिन हो गए, किसी ने आपके बारे में बताया और हौसला हुआ कि शायद मैं बच सकता हूँ, आप अपनी फ़ीस बताइए। मैंने कहा कि मैं इक्यावन हज़ार रुपये लेता हूँ। उन्होंने कहा जी भैया मैं इक्यावन हज़ार रुपये नहीं दे सकता, आपको कुछ तो करना होगा, कुछ तो कीजिए। मैंने कहा मेरी अपनी कुछ मजबूरियाँ हैं, अगर मैं इन शक्तियों पे यकीन करता हूँ, इस पे यकीन करता हूँ और अगर आपका काम होना होगा तो आपके पास ये पैसा ज़रूर आएगा। हो सकता है उन्होंने मेरे बारे में गलत सोचा हो, हो सकता है सही, लेकिन अगले ही दिन सुबह मेरे पास फ़ोन आया कि मैंने मेरे दोस्तों से इक्यावन हज़ार रुपये ले लिए हैं, लेकिन अगर मेरी वाइफ वाइफ आ जाती है तो मैं इस बात को मानूंगा कि ये रकम कुछ भी नहीं है, मेरा बच्चा भी आएगा, मेरी प्रॉब्लम्स भी सोल्व होगी और क्या vastu कराने से मुझे कोई और भी बेनिफिट होंगे? मैंने कहा ज़रूर होंगे, आपकी वाइफ भी आएगी, आपका बच्चा भी आएगा, आपका प्रेम भी बढ़ेगा और हाँ आपको इसके सिवा भी बहुत सारे मुनाफे ज़रूर ज़रूर और ज़रूर होंगे। ये एक इन्वेस्टमेंट है जो मूल के साथ में, ब्याज के साथ में आपको वापस मिलने वाली होगी और एक दो परसेंट का ब्याज नहीं, ऐसा ब्याज जो आपके पूरे जीवन को रंग से भर देगा। उनके कॉन्फिडेंस में बहुत ज़्यादा पावर मिली और उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है जी आप विजिट कीजिए। मैं उनके घर पे गया, मैंने देखा कि कितने दिन हुए, कहते लगभग एक हफ्ते पहले झगड़ा हुआ और तीन दिन पहले मेरी वाइफ मुझे छोड़कर गई है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी मकान से 21-30 दिन के अंतराल में गया है या दूरी में है, तब तक वो vastu उसके ऊपर काम करता है। मान लीजिए कि इन्हीं की वाइफ को गए हुए 30 दिन से ऊपर हो जाते तो शायद ये केस जीतना मुश्किल होता, पर फिर भी क्योंकि तीन दिन हुए थे, मैंने कहा जी मैं मेरी पूरी ट्राई करता हूं, लेकिन एक बात का आश्वासन ज़रूर देता हूं कि अगर भगवान ना करे, रिजल्ट ना मिले, तो मैं आपके इक्यावन हज़ार अपने पास नहीं रखूंगा। ये मैं खर्चूंगा तभी जब आपके घर में फ़ायदा होगा। और ये मेरा असूल है, जिसके लिए एक बार काम कर दिया तो फिर मनी बैक गारंटी के साथ में ही काम किया। अगर मैं स्वयं से वो काम कर रहा हूं, अगर मैं उसमें इन्वॉल्व हूं, मैं खुद से उसकी कंसल्टेशन कर रहा हूं। उस वक्त पे उन्होंने कहा जी मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, और ये बात आप तब कह रहे हो जब आप पैसे ले चुके हो, क्योंकि बाद में कहने का कोई तात्पर्य नहीं बनता। खैर जब हम उसके घर में गए, मैंने सबसे पहला सिम्टम पाया साउथ वेस्ट, जो नैऋत्य कोण होता है, जहां पर दक्षिण और पश्चिम दिशा मिलती है, वहां पर एक वॉशिंग मशीन रखी हुई थी। तो वॉशिंग मशीन क्या कराती है? झगड़ा करवाती है फालतू की बातों पर, जैसा उन दोनों ने, जैसा उस व्यक्ति ने कहा कि हमारा तो बहुत अच्छा प्रेम है, फिर भी। फिर मैंने उनसे दोबारा पूछा कि ये वॉशिंग मशीन आई कब है? अगर वॉशिंग मशीन हमेशा से होती तो झगड़ा भी हमेशा से होता। उन्होंने कहा लगभग लगभग एक डेढ़ महीना हुआ है। तो तीस दिन के अंतराल के बाद उनके झगड़े बढ़ने लगे और नौबत पहुंच गई। मैंने कहा जी कुछ दिन के लिए तो इस वॉशिंग मशीन को यहाँ से शिफ्ट कर दो और साउथ साउथ वेस्ट की तरफ कर दो, बिल्कुल बगल में ही दिशा होती है, और बाद में रखनी भी होगी तो रखेंगे, लेकिन उसके ऊपर एक कपड़ा डाल दिया जाएगा पीले रंग का। उन्होंने कहा ठीक है, क्या इतने से होगा? मैंने कहा नहीं, और देखते हैं। तो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट जो दिशा होती है वहां पर एक चूल्हा पाया। ये दिशा उत्तर दिशा और वायव्य यानी नॉर्थ वेस्ट के बीच में पाई जाती है। मैंने उसके नीचे हरा पत्थर रखवा दिया और दोनों की फोटोग्राफ्स लगवा दी साउथ वेस्ट में, और एक चिट्ठी लिखकर लगा दी पश्चिम दिशा में, मैनिफेस्टेशन की दिशा में, कि मेरी वाइफ, मेरा बच्चा, हम सुखी सुखी इस घर में रह रहे हैं और हमें कोई तकलीफ नहीं है। आप सभी को यकीन नहीं होगा यह जानकर कि अगले दिन सुबह उसकी वाइफ का फ़ोन आता है। ये उपाय कराते ही अगले दिन सुबह उसकी वाइफ का फ़ोन आता है और वो ये कहती हैं कि हाँ, हमसे दोनों से गलती हुई है और मैं कुछ दिन रुककर आपके पास ज़रूर आऊँगी। आगे से ये कहते हैं कि कोशिश करो कि जल्दी आ जाओ, फिर जाना होगा दोबारा जाना, और तुम अगर कहती हो तो मैं आपको लेने भी आ जाता हूँ। जैसे ही उसका फ़ोन आया, ये कन्वर्सेशन हुई, मैंने फ़ोन, मेरे पास फ़ोन आया और मैंने फ़ोन पे कहा कि क्या हुआ, तो उन्होंने सारा किस्सा मुझे अक्षर अक्षर बता दिया। दिल को सुनकर बहुत खुशी हुई। मैंने उनको कहा कि अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप लेकर आइए, नहीं करता तो उनको बुलाइए, लेकिन इस रिश्ते को संभाल कर रखिए। जब वो आई, आने के बाद उन्होंने घर का vastu देखा, चेक किया, उस व्यक्ति ने उनको किस्सा बताया तो वो बहुत खुश हुई कि हाँ, हमारे घर में कुछ गलतियां थी जिसके कारण ये हो चुका है। और ये जो जमाई हैं, जो जिन्होंने मुझे फ़ोन किया था, इन्होंने अपनी सास को भी फ़ोन करके कहा कि मेरे से बहुत बड़ी गलती हुई है कि किसी बच्ची को जब उसके माँ-बाप के सामने कुछ कहा जाता है तो माँ-बाप का दर्द असहनीय होता है। मैं इस बात को शायद नहीं समझ पाया, लेकिन मैं गलत नहीं था, मजबूर था, मुझे माफ़ कीजिएगा। ऐसे ही छोटे-छोटे से प्यारे-प्यारे से संबंध आपके जीवन में होते हैं जो बचा के रखने होते हैं। और मौज की बात तो ये है, डेढ़ से दो महीने के बाद उस व्यक्ति की नौकरी भी बहुत अच्छी लगी और आज बहुत अच्छे पैकेज पे वो काम कर रहे हैं। तो ग्रोथ भी हुई, relationship भी सुधरे और ज़िंदगी में निखार भी आ गया। और मुझे किस बात ने चेंज किया कि कई बार जिनकी लाखों रुपए की तनख्वाह है वो कहते हैं कि आप बहुत महंगे हो, और कोई आठ हज़ार की नौकरी वाला भी ये कहता है कि मेरी प्रॉब्लम बड़ी है और उसको सॉल्व करने के लिए तो कोई व्यक्ति चाहिए ही। आपकी प्रॉब्लम बड़ी है, आपके पैसे बड़े हैं या आपका कारण बड़ा है, ये तो आप ही डिसाइड कर सकते हो। इस व्यक्ति ने सोचा कि प्रॉब्लम बड़ी है और अपने सारे एक्सक्यूजेस को साइड रख दिया।
और जीत गया जंग अपने जीवन में। मुझे यह आत्मविश्वास मिला इस कहानी से कि आप तब तक नहीं हार सकते जब तक आप हार नहीं जाते, और आप तब तक नहीं जीत सकते जब तक आप शुरुआत नहीं करते, विश्वास नहीं करते अपने ऊपर, अपने ईश्वर के ऊपर और हर उस व्यक्ति के ऊपर जिसकी आपको ज़रूरत है। मुझे पूरी उम्मीद है इस केस से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, समझने को मिला होगा। अपने अपने घरों को भी संभाल कर रखिए ताकि आपके जीवन में कोई समस्या ना आए। बहुत खूबसूरत विज्ञान है वास्तु, इसने मुझे और लाखों लोगों को परिवर्तित किया है। अब आपकी बारी है। धन्यवाद, आभार, खूब सारा प्यार।